गुड मॉनिंग तो आज हम हाइड़र्टी फॉर्म मूल पढ़ने जा रहे हैं यह भी एक्जाम में कई बार आ चुका है और इससे रिलेटेट क्वेस्टेंज कहां कहां से आएंगे हम उसके बारे में बात करेंगे ठीक है तो हाइड़र्टी फॉर्म मूल हाइड़र्टी फॉर्म मूल ठीक है ओबी जी का बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक फॉर्थ एर जीनम थर्ड एर के लिए बहुत इंपोर्टेंट एस वेल एस कॉंपेटिटिव परपस से भी ठीक है तो इसका जो दूसरा नाम होता है इसको बोला जाते है वैसिक्यूलर मूल क्या बोलता है इसको वैसिक्यूलर मूल इसका तीसरा नाम क्या है इसका नाम है गैस्टेशनल ट्रोफोब्लास्टिक पूरा लिख देता हूं पहले gestational, sorry, gestational, gestational, trophoblastic, gestational, trophoblastic, neoplasm, ठीक है, तो इन तीनु का ही अलग-अलग नाम है, कैसे, gestational का मतलब आपको पता है क्या होता है, pregnancy, clear, trophoblastic हमने पढ़ा था, ट्रोफो ब्लास्ट कहाँ पर देखने को मिलता है, placenta में, ठीक है, और new plasma क्या होता है, new cells का बनना, ठीक है, new cells का बनना ही क्या गया राता है, new cell growth हम कह सकते हैं से, तो हमारे पास तीन नाम आगए, hydratiform mole की, एक तो hydratiform mole आ गया, एक vesicular mole, क्योंकि vesicles बनते हैं, vesicles क्या होता है, actually, cyst form होता है, जिनके अंदर क्या होता है, fluid field रहता है, ठीक, वो उनको क्या बोला जाता है, lesions जिनके अंदर fluid field रहता है, vesicular mole, और gestational trophoblastic new plasma मतलब, gestational मतलब pregnancy, new plasma मतलब new growth, और trophoblast का मतलब placenta, clear हो गया इतना, ठीक है, अब आगे की तरफ हम चलते हैं, अब इसको हम, यह hydratiform mole का मतलब क्या है, यह अलग सा वर्ड लग रहे हैं, चलो, vesicles भी हमको पता है, नियो प्लास्म भी हमको पता है, यह hydrated क्या है, तो यह hydratiform लिया गया है, hydrated से, किस से लिया गया है, hydrated mole से, अब यह hydrated mole क्या होता है, आपने देखा होगा, डॉग के उपर, सिस्ट फॉर्म हो जाते हैं, कभी-कभी, जो हमारा डॉग होता है, उसके अंदर सिस्ट फॉर्म हो जाते हैं, उसके उपर, उसकी स्किन के उपर, ठीक है, वो क्यों होता है, डॉग में एक वर्म होता है, डॉग वर्म, ठीक है, डॉग वर्म की वज़ाए से, कुछ सिस्ट हो जाते हैं, जब डॉग के उपर, वो कैसे दिखते हैं, वो सेम टू सेम, और उन सिस्ट को बोला जाता है, हाईडेटेटेड सिस्ट, यह हाईडेटेड सिस्ट क्या होता है, जो डॉग के उपर होता है, तो हमारा जो हाईडेटेड सिस्ट है, वो हमारे हाईडेटी फ़र्म, बोल की तरह ही सिमिलर दिखता है, हमारे जो वैसिकल्स, जो प्लैसेंटा के उपर, जो हमारे vesicles बन रहे हैं ऐसे छोटे-छोटे ठीक है यह किसकी तरह दिखते हैं वैसे दिखते हैं जैसे डॉग के उपर हमको hydrated cyst देखने को मिलता है ठीक है यह dog warm की disease condition होती है डॉग में लेकिन इसी की तरह hydrated cyst की तरह हमारा vesicular mole दिखता है तो हम इसी लिए यहां से नाम लिया ग कर लेता है यह हैं तो हम यह कह सकता है कि दिस डिस्वयर अन्म जिसमें होता किया हैँ इन विच कॉंसी ओप्विश्वेक्च रहती इसमें इन विच proliferation क्या होता है proliferation of chorion layer क्या chorion layer जिससे क्या होगा chorion layer में अगर by chance multiple cyst form हो गए chorion layer with multiple system कह सकते हैं इसको with multiple cyst with multiple cyst और थोड़ा सा और कर लेते हैं multiple cyst formation और vesicle formation क्या और vesicle formation कहां पे inside the uterus कहां पे inside the uterus clear है तो हम पहले सबसे पहले बात करते हैं यह है क्या तो हमने खाए किसका disorder है placenta का disorder है जिसमें क्या होता है proliferation होता है in which proliferation of chorionic layer आप मैंने chorion layer लिखा है आप chorionic layer लिख सकते हैं chorionic layer with multiple with multiple cyst formation जिसमें क्या होता है बहुत सारे cysts बन जाते हैं ऐसे ऐसे placenta की chorion layer के उपपर या उनको vesicle भी बोलते हैं कहां पे inside uterus के अंदर ही तो यह सारी चीज़े हो रही है तो uterus के अंदर placenta की chorion layer के उपपर बहुत सारे cysts का बन जाना वो कहलाता हमारा hydratiform mole clear हो गे इतना तो आपको समझ में आ गया कि hydratiform mole होता क्या है लेकिन एक और चीज़ बारे में इसके बारे में बता दूँ अब हमने इसको कहा था new plasma जैसा हो रहा है बदलब कुछ extra growth तो हो रही है vesicles भी बन रहे है तो लेकिन यह new plasma कौन सी condition होती है यह होती है benign ठीक है आप यह कह सकते हैं कि यह cancer की first stage होती है क्योंकि अगर यह treat हो गया benign condition में hydratiform mole तब तो ठीक है नहीं तो फिर यह chorionic cancer cause करता है क्या करता है chorionic cancer cause करेगा अगर यह कब रहा untreated if untreated leads to chorionic cancer ठीक है benign stage क्या है benign stage तो आप treat कर सकते हो अगर treat नहीं किया अगर untreated रहा तो क्या होगा chorionic cancer हो जाएगा ठीक है जो कि एक malignant condition है फिर यह कौन सी condition हो जाएगी malignant ठीक है malignant condition तो आपको समझ में आ गया हमने बोला यह कौन सी condition है benign condition है hydratiform mole यह benign condition है तो इससे क्या होगा जब इसको आप treat कर दोगे तो दिक्कत नहीं है लेकिन अगर यह untreated रहा untreated रहा तो यह करेगा chorionic cancer जो की कौन सी condition है यह benign condition कौन सी है ठीक है benign condition कौन सी है जहाँ पे hydratiform mole हो रख है आपका लेकिन chorionic cancer कौन सी condition है यह malignant condition ठीक है अब आपको इतना समझ में आ गया होगा अगर आपने simple सा इसको treat कर दिया तो यह benign condition में ठीक हो गया नहीं तो यह lead करेगा chorionic cancer अब बात करते हैं इसके cause क्या हो सकते है तो cause इसके mostly unknown है इसका कोई भी cause known cause नहीं है ठीक है लेकिन इसके बहुत सारे risk factors देखे गए है क्या देखे गए है risk factors अब risk factor बहुत सारे है ठीक है जो भी कोई भी abnormality वो risk factor है इसका लेकिन जो main main है उनके बारे में हम discuss कर लेते हैं पहला तो इसमें देखने को मिलता है जो जिसका कारण हम मान सकते इंक्रीज लेवल ओफ सेजी ठीक है कितना होगा वह अभी बात में पढ़ेंगे हम तूसरा अगर pregnancy कब हो रही है advance age है मदर की advance age में भी देखने को मिल सकता है तीसरा अगर मदर immunocompromise है ठीक है immunocompromise अगर immunocompromise है चौथा अगर उसको कोई previous history है क्या है previous history अगर उसको किसी mole की है previous history of mole ठीक है अगर उसको कोई पहले hydratiform mole वगरा हो रखा है clear हो गया इतना तो ये आपको risk factor याद रखने है ठीक तो ये हमारे risk factors है hydratiform mole के इसमें बहुत सारे हो सकते हैं हम main पढ़ रहे हैं जो आ सकते हैं exam में और जिसको हमको लिखे ये भी लिखेंगे आप तो full marks आ जाएंगे अपके ठीक है अब हम बात करते हैं ये कुछ type होते हैं क्या होते है type तो इसके 2 होते हैं type एक को तो हम बोलते है partial mole partial mole यह इसी का दूसरा नाम होता है incomplete mole Incomplete mole अब यह क्या होता है आसानी से हम इसको समझ लेंगे उससे पहले हम यहां पर लिख देते हैं दूसरा कौन सा होता है complete mole अब क्या-kै अंतर है इन 2 को हम क्या-kै बोलेंगे अब देख लेते हैं ठीक है पहली चीज पहली बात जो पार्शल मूर के बारे में है वो यह है कि हमने बोला था है सीजी का लेवल ज्यादा बढ़ता है तो सीजी का लेवल किस से ज्यादा बढ़ता है सीजी ज्यादा हो जाता है 50,000 इंटरनेशनल यूनिट पर एमेल से लेकिन लेस देन वन लेक पचास हजार से तो ज्यादा हो जाएगा लेकिन किस से कम रहेगा वन लेक से कम रहेगा दूसरी कंडिशन पार्शल मूर के बारे में क्या है कि इसमें जो फीटल की जो हर्ट रेट हो आपको प्रेजन्त मिलेगी ठीक है फीटल की हर्ट रेट आपको सुनाई रेगी तीसरी बात इसमें कह सकते हैं हम जो ब्लीडag होती है वह बहूत कम ब्लीड़्यदिंग को मिलती है लेकिन मसग ब्लीड फीक है तो माइव ब्लीडंग देखने को मिलेगी और एक और चीज when the triploid क्या Aarway triproid मौन को यह ति EC group 2 एक अब बात करते है कंप्लीट मोल की ता यहां पर क्या प्यां सब्सक्राइब सब्सक्राइब, SCG more than 1 lakh, ठीक है, more than 1 lakh कह सकते हैं, तूसरी कंडिशन, इसमें FHR present था, जबकि इसमें FHR absent हो जाता है, क्या हो जाता है? अपसेंट, FHR absent हो गया, तेसरे चीज, अब अगर FHR हो गया, तो इसमें एक और extra point लिख रहा हूं, जो यहाँ पर नहीं लिखा, fetal की death हो जाएगी इसमें, अगर FHR ही नहीं है, तो fetal death, वो आप इससे समझ सकते हैं, FHR absent हो गया, तो, चौती चीज हमने इसमें लिखा था mild bleeding, जब कि इसमें कैसी bleeding होती है, heavy या बहुत ज़्यादा bleeding होती है, heavy या severe bleeding लिख सकते हैं, ठीक है, severe bleeding, ठीक है, severe bleeding हो सकती है, बस आपको इतनी चीज, याद करनी है complete और incomplete में, दुबारा से एक बार देखते हैं, क्या-क्या चीज, ठीक है, तो सबसे बहले हमने क्या बोला, ह दूसरा हमने बोला complete मोल, तो SCG का लेवल 50,000 से ज़्यादा, लेकिन 1,00,000 से कम, FHR प्रजेंट रहता है, mild bleeding होती है, और हमिशा टेप्लॉइड मोल होंगे इसमें, जब कि हमारा complete मोल होगा, उसमें जो SCG का लेवल है, ठीक है, वो 1,00,000 से ज़्यादा होता है, और FHR इसम हम मोल के बारे में, clear हो गया जितना, ठीक है, अब हम बात करते हैं किसकी, अब हम बात करते हैं, अगले टॉपी, अगला इसमें क्या पढ़ेंगे अब हम, अब हम पढ़ेंगे, इसमें SYNAM SYMPTOM क्या क्या देखने को मिल सकते हैं, तो इसके SYNAM SYMPTOM जादा, बहुत जादा त अब वजाइनल ब्लेटिंग में एक बहुत अच्छा question आता है, इसमें, white current और red current, sorry, white current और red current, ठीक है, white current और red current, अब होता है, white current, red current क्यों बोल जाता है, देखिए, bleeding तो होगी, वहाँ परफोरेशन हो रहा है, placenta का, लेकिन वहाँ पर क्या होगा, जो vesicles से जो fluid आता है, ठीक है, जैसे vesicles के अंदर कौन सा fluid बहुत रहेगा, वो तो कैसा होगा, white color का होगा, तो blood के साथ में, जैसे blood है, बहुत सारा, तो इसके साथ में ये देख रहे हैं, जो white color का आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये क्या vesicles का fluid होगा, ठीक है, lesions का fluid होगा, इसलिए इसको बोला जाता है, white current in red current, white क्या है, vesicles का fluid है, red क्या है, blood है, ठीक है, तो vaginal bleeding देखने को मिलती है, पहली, दूसरी चीज, vaginal bleeding के साथ-साथ, इसमें female को एक और, मतलब आप ये कह सकते हैं कि, female को ऐसा लगता है, कि something is coming out from the vagina, ठी ठीक है, female feel that, feels, something is, something is, coming out from vagina, ठीक है, ये mild में भी हो सकता है, ठीक है, heavy में, जो हमारा complete वाला है, उसमें तो पता चलेगा, लेकिन जो partial या incomplete वाला है, उसमें क्या होता है, थोड़ा-थोड़ा, जो blood या बागी सारी चीज़े, एक्सपल आउट होती है, तो उसमें हमको, female क्या करेगी, feel करेगी, कि something is coming out from the vagina, कुछ ने कुछ बजाएना से, leakage हो रहा है, clear हो गया, next condition, अब क्या हो सकता है, इसमें, अब वहाँ पर रप्चर हो रहा है, तो pain हो सकता है, कि नहीं हो सकता, pain हो सकता है, कहां पर pain देखने को मि देखने को मिल सकती है, अब हम बात करते है, हाँ, एक और चीज, vomiting देखने को मिलेगी, अब पताइए, vomiting क्यों देखने को मिलती है, vomiting तो normal भी देखने को मिलती है, लेकिन यहां पर क्यों देखने को मिलती है, बचो देखो, अब vomiting का कारण आपने बहुत लोग उसे पूचा ह होगा सायद उनने कुछ आपको specific answer ना दिये हों यकिन आज हम देने वाले हैं जो SCG होता है ठीक है यह SCG क्या करता है जो हमारे sphinctures होते हैं जैसे हमारा cardiac sphincture हो गया pyloric sphincture हो गया stomach है ना यह sphincture है जब SCG का level जादा होता है हमारे body में तो यह जहां पर sphinctures होते हैं इसको कर देता है relax अब यह जब relax हो जाता है यह हो जाता है open SCG जैसे बढ़ता है यह हो जाता है relax अब relax हो रहा है नीचे से pressure भी बढ़ रहा है तो content क्या होगा बाहर आएगा तो इसी वजह से pregnant woman को क्या देखने को मिलती है vomiting देखने को मिलती है ठीक है तो यह कारण है हमारा main SCG बढ़ने से कैसे vomiting होती है या pregnancy में कैसे होती है तो यहां तो पचास हजार से ज्यादा एक लाग से ज्यादा हमारी SCG का level जा रहा है ठीक है तो उस के अलावा अब आपको बहुत सारी अब इसमें तीन चीजा आती है जहां से question पूछा जाता है ठीक है एक और question पूछा जाने की chances है ठीक है अभी तक वैसे नहीं पूछा गया है अब अगर condition कितने percent cases ऐसे होते हैं जहां पे आपको uterus की हाइट more than gestational age अभी समझ में आ जाएगा आपको uterus हाइट कि मोर देन यह उसके आगे है ठीक है चौथा पांचवा पॉइंट जो भी था यह साइन ही है अभी साइन सिम्टम में ही है uterus हाइट more than age age मतलब यहां पर age का मतलब है gestational age ठीक है gestational age कैसे पता करते हैं जैसे suppose जब हम फंडल हाइट लेते हैं तो उसमें plus two minus two करते हैं यह नॉर्मल होता है कैसे जैसे 18 week pregnancy है किसी फिमेल की ठीक है अगर हम फंडल हाइट ले रहे हैं तो फंडल की हाइट फंडस की हाइट कितनी आ रही है हमारी 22 cm आ रही है तो यह क्या है नॉर्मल है 18 week पे 22 cm ठीक है अब अगर हम 22 या हम ऐसा भी कह सकते है कि सुरी यह तो 4 हो गया 18 week पे क्या होगा 20 cm तक नॉर्मल हो सकता है प्लस 2 भी हो सकता है ठीक है और माइस 2 भी हो सकता है मतलब 16 भी हो सकता है तो यह दोनु यह more than 20 कह सकते हैं more than 20 हो रही है क्योंकि 20 तक तो हम नॉर्मल लेंगे अगर 18 week की प्रेगनसी है तो 20 तक नॉर्मल हो सकता है लेकिन 20 से ज्यादा हो रहा है तो more than gestational age ठीक है gestational age हो गया अब यह कितने परसेंट अगर है किसी को तो उसका uterus कितने percent cases में जछादा देखने को मिलेगा उसकी height ज़यादा देखने को मिलेगी ठीक है तो सबसे ज़्यादा हमको यही देखने को मिलता है 70% cases में हमको uterus की height normal और्मल जितनी उसकी height होनी भी चलता एक्वल रहती है जैसे 18 वीक की प्रेग्नेंसी है तो जितना 18 वीक में होना चाहिए हाइट उतनी हाइट होगी ठीक है तो यूटरस की हाइट इक्वल इक्वल टू जैस्टिशनल एज ठीक है यह कितने प्रेश केसस में देखने को मिलता है यह भी केवल 20 प्रेशस में देखने को मिलता है इक्वल भी हो सकती है मतलब इतना समझ गए अब सबसे कम चांस क्या होते हैं यूटरस की हाइट क्या decrease कह सकते हैं decrease than gestational age ठीक है अब uterus की height कैसी देखने को मिलेगी जितनी gestational age में होनी चाहिए ती उससे कम देखने को मिलेगी तो ऐसा केवल बहुत कम cases में होता है 10% cases में दुबारा से बता रहा हूं मैंने यह बोला कि अगर hydratiform mole हो रखा है हमको पता चल गया bleed हो रहा है बागी सारी चीज़े हो रही है तो एक और चीज़ बसती है मारे पास fundal height ठीक है मैं uterus height लेखा fundal height लेख लेजेगा यहां पर ठीक है तो fundal height अगर gestational age में जितनी हो नहीं है उससे ज़ादा हो रही है तो वो भी ऊसकता है hydratiform mole और ऐसा कब कितनी cases में देखने को मिलता है सौं ऐसे 70 cases hydratiform mole के अगर हम लेगे तो उसमें uterus के height हमें ज्यदा ही देखने को मिलेगी धेख है में 10% cases में clear हो गया अब बात कर लेते हैं इसकी यह पढ़ लिए हमने signum symptom अब बात करते हैं किसकी diagnostic evaluation की अब कुछ diagnostic evaluation भी तो है विया कैसे पता चलेगा हमको ठीक है तो सबसे पहले हम इसमें बहुत सारी चीज़े करते हैं वैसे SCG लेवल चेक कर सकते हैं एहना तो इससे ही पता लग जाएगा SCG का लेवल बड़ा हुआ होगा ठीक है more than 50,000 हमने बोला था international unit per ml दूसरे चीज़ SCG भी जरूरी नहीं है कि एवल इसी case में बड़े दूसरा क्या कर सकते हैं CT scan वगरा कर सकते हैं MRI कर सकते हैं यह normal नॉर्मल है और USG क्या करेंगे आपको पता लग जाएगा USG से क्योंकि USG में क्या देखने को मिलता है एक बहुत इसको आप 500 नंबर देखे यह 500 रुपय में खरीद लो snowstorm क्या देखने को मिलेगा हमें appearance देखने को मिलेगा ठीक है जब हम USG देखेंगे तो उसमें snowstorm appearance देखने को मिलेगा दो चीज़े आज अच्छे से देखेगा एक तो हाइड़र्टी फॉर्म मोल की पिक देखेगा जब भी हम जो जो टॉपिक पड़ते यहां पर पिक उनकी दिखाना संभाव है नहीं अभी ठीक है हम ट्रै कर रहे हैं अपने टेक्निकल टीम हमारी जै की पिक भी देखे साथ में मैंने बोला snowstorm appearance अब मैं चाहे कुछ भी बता दूंगा इसमें हाँ थोड़ा white white सा दिखता है snow की तरह दिखता है तो आपको समझ में नहीं आएगा लेकिन आप इसको यह देखेंगे कि snowstorm appearance in hydrating form wall सर्च कर लीजे तो आपको उसमें appearance देखने को आ और आपको याद रहेगा यह एक्जाम में question आया हुआ है बहुत बार एम्स तक के एक्जाम में पूछा गया कि snowstorm appearance किस condition में देखने को मिलता है ठीक है चार option दिए होंगे उसमें hydrating form wall एक होगा उसमें आप देख लेजेगा तो केवल इसमें ज्यादा diagnostic evaluation है नहीं इससे आप अब हम बात करते हैं management की ठीक है तो management में क्या कर सकते हैं बताओ अब किसी को hydrating form wall हो गया तो pregnancy को continue कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं तो सीधे termination कर सकते हैं हम इसका ठीक है हो सकता है ठीक है एक तो cancerous cell समझ लीजिए इसको ठीक है termination करने के बाद अब कैसे करता है termination करने के बाद आपको क्या करना है ज्यान देजिए आपको जो SCG का level है वीकली चेक करना है ठीक है हर वीक आपको SCG monitor करनी पड़ेगी termination करने के बाद भी termination followed by ठीक है termination करने के बाद भी आपको वीकली SCG का level चेक करना पड़ेगा कब तक 6 week तक कब तक 6 week तक दूसरी condition आती है फिर 6 week के बाद क्या करोगे आप 6 week तो 6 month तक आपको क्या करना पड़ेगा 6 month तक every month चेक करना पड़ेगा यह आपको समझ मां आ गया होगा मैं क्लियर ठीक है मैंने बोला termination तो करना पड़ेगा और कोई management है नहीं हमारे पास medicine वगरा जो भी है उसको देख लेंगे लेकिन pregnancy को continue करना पॉसिबल नहीं है ठीक है लेकिन अब हमने termination तो कर दिया उसके बाद भी क्या हो सकता है अब हमने बात करते हैं कि इसमें drug of choice रगभी तो यूज करते होंगे termination दो कर दिया हमें ह। cell cancerous cell बार बार बोल रहे हैं तो हम इसकी जो drug of choice देते हैं वो कौन सी देंगे methotrexate यह आपको पता है कैसे देते हैं methotrexate को methotrexate को कैसे देते हैं हमने पहले भी पढ़ा है कौन सी condition में पढ़ा है यह बताओ गया पहली चीज़ आज का question क्या है है कि methotrexate को इससे पहले हमने कौन से lecture में discuss किया था ठीक है और किसकी drug of choice होने वाली है वो तो खेर मैं बताता हूं आपके 50 mg मेटर स्क्वाइर के हिसाब से हम इसको देते हैं कैसे देते हैं हमने बात करी थी पहले alternative day पर देंगे ठीक है alternative day पर देंगे और कितनी बात देंगे जैसे हमने एक पार इसको मानके चला एक दिन दी तीसरे दी पांच वे दी इसको आप एक पिर एसे ही हम क्या करेंगे ? एक दिन, तीन दिन, पांस दिन, साथ दिन फिर हमने दूसरा टैयार किया ऐसे हम तीसरी बार करेंगे फाइव और सेवन तो हमको यह तीन स्लोट में ऐसे ऐसे करके देनी है हम यह कह सकते हैं अवरि अल्टानेव डे नहीं है से और कितने बार देनी है 3 times, ऐसे ही देनी है 1 3 5 7 फिर 1 3 5 7 still 1 3 5 7 2 3 5 7 का मतलब है पहले दिन फिर तीसने दिन, फिर पांचवे दिर पिर साथने फिर से पहले दिन, तीसने दिन, dimensional फिर साथने दिन ऐसे करके हमको मैथोट्रिक्जेट की ड्रग दे नहीं है और यह कितने टाइम हो गया वैसे तो यह 4 टाइम है मतलब ऐसा समझ कीजिए 4 टाइम 4 टाइम और 4 टाइम यह अगर हम स्लॉट में कहें तो 3 टाइम ठीक है 1 2 3 तो आप इसको समझ लीजिएगा बस मैंने समझाने के लिए बोला आपको ऐसे ड्रग को देते हैं ठीक है कई बार 3 टाइम दिखा होगा तो आप ऐसा समझेंगे मतलब 3 टाइम का मतलब आपका ही TDS भी समझ सकते हैं तो ऐसा नहीं है TDS तो देते नहीं है method रिग्जेट को कभी भी alternative day पर देते हैं दूसरा 3 टाइम का मतलब ऐसा भी नहीं है कि हवते में 3 दिन दे दिया बस खतम हो गया यह ऐसा भी नहीं कि वल 3 ही टाइम देते हैं इसका मतलब ठीक है जी cancer लिग दिया हमने तो अब हम cancer अब method रिग्जेट बहुत सारे cases में दी जाती है यह तो मैं cancer वाला बता रहा हूं और भी बहुत सारे cases में दी जाती है बताएंगे इसको पहला जो chorionic पहला तो हम यहीं बोल सकते है chorionic cancer में सी से chorionic cancer इस case में दी जाती है हमारी कौन सी method रिग्जेट दूसरा A से abortion में भी देते हैं abortion में कौन सी देंगे method रिग्जेट देंगे N से N से क्या हो सकता है आपने एक सुना होगा non-herdkins lymphoma ठीक है यह भी क्या होता है दूसरा question है मेरा आज का चलो इसको छोड़ दो इसमें disease condition में आएंगे तो तीसरी condition non-herdkins lymphoma में देते हैं चौथा कि एक आपने सुनी कि कौन स्ट डिजीज कौन स्ट डिजीज ठीक है यह भी पढ़ेंगे हम उसके अलावा हमने एक और disease condition ली थी ectopic pregnancy यह आपका question का answer अभी अभी दे दिया आपके लिए question तो दूंगा ही मैं आज आपको ठीक है और rheumatoid arthritis में भी आपने drug of choice पड़ी होगी क्या rheumatoid arthritis ठीक है तो उसमें भी क्या देते हैं हम हमको pregnancy continue नहीं करनी है जैसे हमने हीड़ेटी फाम ओल वादी हाथ तो हमने continue नहीं करनी थी तो contra-indicated रहती है pregnancy में लेकिन इसके अलावा भी इसको कब दिया जाता है आपने सुना होगा graft rejection क्या सुना होगा graft rejection जैसे हम किसी donor से किसी recipient को kidney वगरा या कोई organ वगरा transplant करते हैं तो उसमें chance होते हैं कि क्या हो सकता है वो graft reject कर सकते हैं दूसरे के antibody तो उस time पे भी हम method रग्जेट वगरा चलाते हैं clear हो गया इसना तो graft rejection में भी हम क्या देते हैं method requisite उसके अलावा और कहीं पर चलो उसके अलावा जैसे जैसे आएगा उतनी बात कर देंगे तो आप इसको देख लीजी कि कोरियोरी कैंसर में देते हैं अबोशन में देते हैं नौन होट किंग लिफो में देते हैं कॉंस डिजीज एक्टॉपिक प्रेग्निसी रुमेटाइड अर्फराइटिस ठीक है और उसके अलावा हमने क्या बोला जाइवयर कश्चन के लिए जड्रग औंफ जॉइस कौन सी एव तो उसके लिए हमको क्या याद रखना है याद रखना है क्या अब पता पता चलिए कि ट्रॉप कौनसी डे रहे अब इसके लावा हमने पहला termination कर दिया पहला हमने termination कर लिए है क्या कर दिया Amand तर्मिनेशन कर दिया दूसरा हमने क्या कर दिया टर्मिनेशन करने के साथ साथ हमने क्या किया ड्रग दे दी अब तीसरा और क्या कर सकते हैं हिस्टेक टमी क्या कर सकते हैं हिस्टेक टमी करनी पड़ती है भी यह तो दिक्कत हो सकती हिस्टेक टमी कर दी हमने उसके अलावा और क्या कर सकते हैं उसके अलावा एंटिबायोटिक थेरेपी भी हम इसमें चलाते हैं एंटिबायोटिक थेरे तो यह आप बात याद रख लेना ठीक है पहने से लिए क्लियर हो गया और हम एड़ वाइप पेशेंट को क्या करेंगे जो भी फीमेल होगी उसको बोलेंगे अप्रॉक्सिमेटली इसके अलावा क्या कह सकते हैं चलो इतना हो यह होगे हमारे मैनेजमेंट ठीक है और एक और चीज़ बता देता हूं इंपोर्टेंट है इसमें ऐडिकेट हैं नहीं लगाती है ठीक है तो यह भी हमारे हमारे क्या होती है नेक्स बात करते हैं कि इसकी वज़े से याख क्या क्मिकेशन भी देखने को मिल सकते हैं लाउस्ट त डिसकस कर रहा हूं ठीक है गया चाईनल्ट फैला कि पहला आता है यह ओवाता याट्री molta चिकुर्म प्राइश्विएरिशन हो सकता है क्यूंकि फ्राइटीव डिजीज है वै यौस Data कीariat कभी hurricane हो जाए का जब बहुती advance stage में चलिजाए की condition तो your try i–qué tecn धिरेश्ण हो सकता है यूट्राइट को द्यूसरा यह हो सकता है uterine proliferation के साथ साथ हमें देखने को मिल सकता है अगर बहुत ज्यादा bleeding हो रही है हमने बोला ठीक है तो क्या देखने को मिल सकता है इसमें bleeding हो रही है तो hypovolumic shock अब hypovolumic shock हो रहा है तो एक और हमने बोला था यह तो benign condition है है जब इसका complication होता है यह मैंने क्या लिखा था पता नहीं complication बढ़ रहे हैं ठीक है complication तो तीसरी बात हम करते है uterine proliferation hypovolumic shock और तीसरा chorionic cancer को lead कर सकता है ठीक है chorionic cancer को lead कर सकता है chorionic cancer भी हो सकता है तो यह इसके क्या है complication है hydratiform mole के अब इस से related जो भी चीज़े हैं और आज का मैं question दे रहा हूं आपको हमने बात करी किस चीज़ की हमने बात करी थी SCG के label की लेकिन मैंने वहां पर आपको normal level नहीं बताया था तो नॉर्मल लेवल बताएंगे आप pregnancy में नॉर्मल अमाउंट ओफ SCG during pregnancy ठीक है तो यह आपका है question ठीक इसके अलावा अभी तक मैं आपको बोलता नहीं था कि अगर आपको सही लगे तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए अभी भी नहीं कह रहा हूं लेकिन एक चीज है इसमें मैं चाहता हूं कि हमारी जो वीडियो हैं हमारा जो content है वह बहुत सारे बाकी लोगों के पास भी पहुँचे ठीक है तो उसके लिए क्या करना होता है जब आप लोग उसको लाइक और लाइक क सब्सक्राइब करके सायद उसके कुछ ऐसा होता है कि और ज्यादा लोगों तक रीच होती है ठीक है तो यूटूब को लगता है कि इसको लोग देख रहे हैं या इसमें कोई सही चीज है तब बाकी लोग उता उनको क्या करता है भीजता है तब जाके हम लोग सर्च में पहेंगे ठीक है थैक है थैंक यू